गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम क्लास टेंथ में लेसन नंबर एटीन रचना के बारे में समझेंगे। इस लेसन के लेखक का नाम है रघुवीर चौधरी। रघुवीर चौधरी का जन्म सन 1938 में हुआ था। सर्जक, चिंतक, कर्मशील रघुवीर चौधरी का जन्म बापूपुरा ब्रैकेट में लिखा जिला गांधीनगर, उत्तर गुजरात में हुआ था। स्कूली शिक्षा माणसा तथा उच्च शिक्षा अहमदाबाद सेंट जेवियर्स कॉलेज से हिंदी का अध्यापन भाषा साहित्य भवन गुजरात यूनिवर्सिटी के हिंदी विभाग हिंदी विभागाध्यक्ष प्रोफेसर पद से निवृत्त हुए और नई तालीम की संस्थाओं के सूत्रधार बने। रघुवीर भाई ने गुजराती भाषा में लगभग सभी विधाओं पर साधिकार लेखन किया। कथा साहित्य, नाटक, कविता, रेखाचित्र आदि में उल्लेखनीय योगदान दिया है। अमृता, उपरवास कथात्रयी, वेणुवत्सला, सोमतीर्थ, रुद्र महालय आदि उपन्यास उनकी कीर्ति के स्तंभ हैं। गोकुल, मथुरा, द्वारका, अमृता तथा उपरवास कथात्रयी के हिंदी अनुवाद प्रकाशित हो चुके हैं। ग्रामीण जीवन के निकट संपर्क, शहरी अनुभवों की अभिव्यक्ति के साथ ही ऐतिहासिकता उनकी रचनाओं के प्रमुख आयाम है। मूल्यनिष्ठा उनका रचनाओं के प्रमुख स्वर है। उनकी लंबी कविता बचाव नामू इस दृष्टि से उल्लेखनीय है। रघुवीर भाई को उपरवास कथात्रयी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। वे गुजराती के सभी प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित हो चुके हैं। इनमें रणजीत राम, सुवर्ण चंद्रक, क मा मुंशी, स्वर्ण चंद्रक, गोवर्धन राम त्रिपाठी पुरस्कार आदि मुख्य है। इन्हें साहित्य अकादमी की मानद फेलोशिप फेलोशिप प्राप्त है। भारत का प्रतिष्ठित साहित्यिक सम्मान 2015 2015 ज्ञानपीठ पुरस्कार से आपको सम्मानित किया गया है। ठीक है, यहाँ रघुवीर चौधरी का ये परिचय है। अब हम लेसन देखते हैं स्टूडेंट्स। ब्रैकेट में लिखा है, शाम का समय है। ग्राम पंचायत के कार्यालय के बंद दरवाजे के पास बैठा चौकीदार जमाई ले रहा है। दूर बैठ रमेश निमेश और रमेश, निमेश और नरेश गंभीरता से बात करते दिखाई देते हैं। गोपी प्रवेश करती है। हाँ, गोपी यहाँ प्रवेश करती है। यह कार्यालय का दृश्य, यहाँ बात हो रही है ग्राम पंचायत के कार्यालय की। चौकीदार वहाँ बैठा है, आराम कर रहा है। दूर यानी चौकीदार वहाँ चौकी कर रहा है। दूर बैठे रमेश, निमेश और नरेश गंभीरता से बात करते दिखाई देते हैं। तो वहाँ गोपी प्रवेश करती है। गोपी कहती है, ब्रैकेट में लिखा है, दोनों ओर देख लेने के बाद अविनाश जी यहाँ नहीं आए। निमेश कहता है, अरे गोपी, तुम क्या कोई काम था अविनाश का? ऐसा निमेश गोपी को पूछ रहा है। गोपी कहती है, खास तो नहीं, पर कल उन्होंने वादा किया था कि आज इसी समय वे मुझे प्रसाद जी की कविता समझाएंगे। ऐसा गोपी कह रही है हम्म, कि अविनाश है, खास तो नहीं, कल उन्होंने अविनाश ने वादा किया था मुझसे कि आज इसी समय वे मुझे प्रसाद जी की कविता ये समझाएंगे। रमेश कहता है, कविता समझने से कोई फ़ायदा नहीं होगा गोपी, कोई ठोस काम करो या अविनाश को करने दो। गोपी कहती है, आप भी कैसा मजाक कर रहे हैं रमेश भाई, कविता तो आत्मा की कला है, संवेदना का सौंदर्य है। निमेश कहता है कि पर आत्मा या संवेदना हो तभी ना। हाँ, ऐसा निमेश गोपी को कहता है कि आत्मा या संवेदना हो तभी ना। गोपी कहती है, क्या निमेश भाई के आत्मा नहीं है? क्या निमेश भाई के आत्मा नहीं है? निमेश कहता है, कभी थी, आज नहीं है। हम सब आज निर्णय कर चुके हैं कि ये जो हमारे हाथ है वे ही पर्याप्त है, जो हमारे हाथ है वही पर्याप्त है, अन इनफ है। गोपी कहती है, हाथ तो सभी के होते हैं। नरेश कहता है, पर हम आज इन हाथों का कमाल दिखाएंगे, हम इस हाथों का कमाल दिखाएंगे कि हमारे हाथ क्या क्या काम कर सकते हैं। गोपी कहती है, मैं समझी नहीं नरेश भाई। गोपी ऐसा कहते कि मैं आपकी बात समझ नहीं पाई नरेश भाई। नरेश कहता है कि हम इन हाथों का सदुपयोग करेंगे, अच्छा उपयोग करेंगे, अच्छा काम करेंगे, ऐसा नरेश गोपी को कहता है। गोपी कहती है कि यह तो आपने और भी मुश्किल बात कही। हाँ, गोपी यहाँ ऐसा कहती है नरेश को कि ये तो और मुश्किल बात आपने कह डाली। रमेश कहता है, तुम अभी बच्ची हो, जाओ कविता पढ़ो। ऐसा रमेश ने गोपी को कह दिया कि तुम अभी छोटी बच्ची हो, जाओ कविता पढ़ो।
गोपी कहती है कि सो तो आपकी सलाह के बिना भी पढ़ूँगी, वो तो मैं कविता तो आपकी सलाह के बिना भी मैं पढ़ूँगी, लेकिन सचमुच आप अपने हाथों का सदुपयोग करने जा रहे हैं। परंतु सचमुच आप अपने हाथों का सदुपयोग यानी कि अच्छा काम करने जा रहे हैं, तो अच्छा तो इच्छा होती है कि मैं भी साथ क्यों न दूँ, तो मैं भी आपका साथ दूँ, ऐसी इच्छा हो रही है। रमेश कहता है तुम्हारे हाथ अभी कोमल है बहन। रमेश ऐसा कहता है कि तुम्हारे हाथ अभी कोमल है बहन, जाओ अविनाश से मैं कहूँगा कि तुम आई थी। रमेश कहता है कि तुम्हारे हाथ अभी कोमल है बहन, जाओ अविनाश से मैं कहूँगा कि तुम आई थी, जाओ, मगर हाँ उसका इंतज़ार मत करना, हाँ, अविनाश का इंतज़ार मत करना, मैं उसको कह दूँगा कि तुम आई थी, ऐसा रमेश ने गोपी को कहा। आज हम यहाँ से हटने वाले नहीं हैं, कार्यालय से हटने वाले नहीं हैं, न तो पंचायत के किसी सदस्य को हटने देंगे। जब तक वे हमारे सभी सवालों का जवाब न दे दें तब तक हम यहाँ से हटने वाले नहीं हैं। कार्य ग्राम पंचायत वाले, कार्यालय वाले हमारे सवालों का जवाब न दे तब तक हम यहाँ से हटने वाले नहीं हैं। ये सभी यहाँ आंदोलन करने के लिए बैठे हैं कार्यालय के सामने। गोपी कहती है कि जवाब क्यों नहीं देंगे कार्यालय वाले, ग्राम पंचायत वाले, कार्यालय वाले हमें जवाब क्यों नहीं देंगे, ऐसा गोपी कहती है सभी रमेश रमेश को कि जो लंबा भाषण कर सकता है उसके लिए जवाब देना तो बड़ा आसान होता है। जो लंबा भाषण कर सकता है उसको उसके लिए जवाब देना आसान होता है, ऐसा गोपी रमेश को कहती है। नरेश कहता है आसान होता तो वे यहाँ आकर हमसे बात न करते। अगर जवाब देना आसान होता तो ये कार्यालय वाले हमें यहाँ आकर हमसे बात न करते। ब्रैकेट में लिखा है खड़ा होकर चौकीदार की ओर जाता है नरेश, देखो तो सही, देखो तो सही, दरवाज़ा बंद करके सभी भीतर बैठे हैं, नालायक उल्लू के पट्टे। हाँ, यहाँ नरेश है वह खड़ा होकर चौकीदार की ओर जाता है और कहता है कि देखो तो सही, दरवाज़ा बंद करके सभी कार्यालय वाले भीतर यानी कि अंदर बैठे हैं, नालायक उल्लू के पट्टे। निमिष कहता है नरेश से कि अब शब्दों के उपयोग पर अविनाश का प्रतिबंध है, याद रखो। हाँ, यहाँ निमेश है वह नरेश को कहता है कि ये देख, ये जो तू कहता है कि नालायक उल्लू के पट्टे, ऐसे अपशब्द बोलना उपयोग, ऐसे अपशब्दों का उपयोग करना, अविनाश ने ऐसा मना किया है कि ऐसे अपशब्दों का उपयोग नहीं करना है, याद रखना। नरेश कहता है तभी तो हम अभी तक शांत है। हाँ, अविनाश ने मना किया है इसलिए तो हम सभी तक शांत है, ऐसा नरेश निमेश को कहता है। कितनी बार तो हमने प्रार्थना पत्र दिए, कितने बार तो हमने प्रार्थना पत्र यानी कि आवेदन पत्र दिया है।
कितने दिन तक प्रतीक्षा की, कितने दिन तक हमने वेट किया, आखिर हार कर आज उपवास पर बैठे हैं। इसलिए आखिर हार कर हाँ, हम हमारी जो तकलीफ़ है, हमारी जो प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए हार कर आज हम इस कार्यालय के सामने उपवास पर बैठे हैं, आंदोलन करने बैठे हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक रखते हैं, अगला पेज हम अगले दिन समझेंगे।